हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12 physics का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है बायो सेवर्ट का नियम। तो भैया बायो सेवर्ट का नियम क्या होता है इस वीडियो में हम समझेंगे और इसका डेरिवेशन करेंगे और इस जो फॉर्मूला इससे प्राप्त होगा उसको हम प्रूफ भी करेंगे, बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आएगा। तो याद रखेंगे दोस्तों। चलिए हम देख लेते हैं बायो सेवर्ट का नियम। बायो सेवर्ट का नियम, जिसे हम एक और नाम से जानते हैं, इसे हम लाप्लास के नियम के भी नाम से जानते हैं। और दूसरा इसी को दूसरे हेडिंग में हमें दे सकता है कि धारावाही चालक के कारण चुंबकीय क्षेत्र के, मतलब हम के यहाँ पे लिख दे रहे हैं, दूसरा आपको दे सकता है कि धारावाही चालक के कारण कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। ठीक है, तो ये भी आपसे पूछ सकता है कि धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। तो आपको समझ जाना है कि बायो सेवर्ट का नियम ही पूछ रहा है, क्योंकि बायो सेवर्ट के नियम में ही बताया गया है कि कोई मतलब धारावाही चालक है तो उस पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कैसी गणना करना है, यही तो बताया गया है बायो सेवर्ट के नियम में। तो चलिए दोस्तों, तो हम इसको सबसे पहले इसको हल करते हैं, इसको अच्छे से समझते हैं। तो देखिए, सबसे पहले यदि आपसे आ जाए बोर्ड एग्जाम में कि बायो सेवर्ट का नियम लिखिए, तो आप सबसे पहले तो इसके बायो सेवर्ट के नियम के बाद आप तुरंत इससे आगे ऐसे करके आ-, आप लिखना चालू करेंगे। और लिखेंगे क्या कि सबसे पहले तो हमने जाना था, जाना है कि जो चुंबकीय क्षेत्र का किसने खोज किया था भैया, जब, अ, ऑर्स्टेड का प्रयोग हमने पढ़ा था, ऑर्स्टेड का, ठीक है, ऑर्स्टेड का प्रयोग जब हमने पढ़ा था, समझिएगा एक एक बात, यदि आप पीछे से पढ़ते हुए आ रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं पढ़ते आ रहे हैं तो थोड़ी सी आप जान जाइए। ऑर्स्टेड के प्रयोग में हमने जब पढ़ा था तो उसमें हमने बताया था कि कोई भी चालक तार है और जब उस चालक तार में हम धारा प्रवाहित करते हैं तो भैया इसके चारों ओर क्या उत्पन्न हो जाता है, चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाता है, उत्पन्न हो जाता है। तो यहाँ पे हमें चुंबकीय क्षेत्र की तो गणना करनी है, परंतु भैया चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है ये ऑर्स्टेड ने अपने प्रयोगों में बताया। उसके बाद दो वैज्ञानिक आए, एक है पहले बायो और दूसरे हैं सेवर्ट। ये दो वैज्ञानिक मिलकर एक धारावाही चालक पर क्या किए, प्रयोगों द्वारा इन्होंने क्या किया, मतलब बायो सेवर्ट ने मिलकर प्रयोगों द्वारा एक धारावाही चालक पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का क्या निकाला, फॉर्मूला निकाला, सूत्र दिया। ठीक है, तो यही बात आपको शब्दों में लिखना है। तो सबसे पहले मैं इसको लिख दे रहा हूं, इतनी बात आप इतना लिखेंगे कि बायो और सेवर्ट दो वैज्ञानिकों ने, ऐसे लिखेंगे सबसे पहले कि बायो तथा सेवर्ट दो वैज्ञानिक ठीक है, मैं चाहता हूं कि आपको सफ की तरह आप एकदम लिखवा दिया जाए, तो आप क्या लिखेंगे, बायो सेवर्ट दो वैज्ञानिक ने मिलकर ने प्रयोग करके किसी धारावाही चालक पर वाहिक चालक पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का फॉर्मूला, तीव्रता का सूत्र दिया। ठीक है, तो यह इतनी बात आपको सबसे पहले लिख देना है कि बायो सेवर्ट दो वैज्ञानिक थे। ठीक है, दोनों वैज्ञानिकों ने प्रयोगों द्वारा धारावाही चालकों के कारण क्या किया, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की सूत्र दिया। अब उन्होंने कैसे दिया कि एक धारावाही चालक सबसे पहले लिया, जैसे मैं यहाँ पे बना दे रहा हूँ। ठीक है, ये कोई चालक तार है जो है ए और बी। ठीक है, जैसे इसमें क्या किया उन्होंने धारा प्रवाहित किया। ठीक है, तो धारा प्रवाहित किया तो इस चालक से मान लेते हैं ये ओ बिंदु है, तो इससे बिंदु पी पर, बिंदु पी तक के बीच की दूरी क्या है, यहाँ से याद रखेंगे इनके बीच की दूरी है आर। ठीक है, तो भैया आर दूरी पे एक बिंदु पी लिया और इसी बिंदु पी पर हमें क्या ज्ञात करना है, हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ठीक है, इसी बिंदु P पर हमें चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। अब ध्यान दीजिएगा, ये अनंत लंबाई का चालक तार है, इसमें हमने एक छोटा सा चालक तार ले लिया, अल्पांश मतलब पृष्ठ ले लिया, चालक तार का एक छोटा सा भाग ले लिया जिसे हम डीएल डीएल पृष्ठ कहते हैं। ठीक है, अल्पांश पृष्ठ भी कह सकते हैं। अब समझिएगा, अल्पांश पृष्ठ तथा बिंदु P के बीच बने कोण क्या है, थीटा है। तो इसको आपको इतनी बातों को आपको समझना चाहिए कि सबसे पहले अनंत लंबाई का एक चालक तार ए बी लिया जिसमें हमने आई धारा प्रवाहित किया तथा बिंदु ओ से पी मतलब बिंदु ओ से आर दूरी पर एक बिंदु पी लिया जहां चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। ठीक है, इतनी बात अपने शब्दों में क्या करेंगे आप, एक्सप्लेन कर देंगे, समझ रहे हैं ना। उसके बाद आप क्या करेंगे, इतनी बात अपने शब्दों में एक्सप्लेन करने के बाद आप लिखेंगे कि तब, तब आप लिखेंगे कि उसके बाद इन्होंने जो क्या है धारा, जो बायो सेवर्ट ने है, इन्होंने कुछ नियम दिया। इन्होंने मतलब जो सूत्र इस ये क्या है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के सूत्र के लिए इन्होंने नियम दिया। उन्होंने बताया कि जो अल्पांश लंबाई है, जो डीएल, जो अल्पांश लंबाई है ना, अल्पांश लंबाई के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता इस बिंदु P पर क्या होगी, मतलब इसके कारण, इस पृष्ठ के कारण इस बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, इन्होंने अलग-अलग बताया, नियम बताया। तो सबसे पहले इन्होंने ये बताया सबसे पहला इनका चार नियम दिए। सबसे पहला ये बताया कि मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कि जो अल्पांश पृष्ठ के कारण जो उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होती है वो इसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होती है। ये इन्होंने पहला नियम दिया, समझिएगा। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, ये प्रवाहित धारा है। तो इन्होंने जो बायो और सेवर्ट ने दोनों ने मिलकर क्या बताया कि इस अल्पांश पृष्ठ के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, कहाँ पे उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, तो भैया बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। इन्होंने क्या कहा कि अल्पांश पृष्ठ के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उस चालक तार में प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। ये बात अपने शब्दों में सबसे पहले लिखेंगे, ठीक है, अपने शब्दों में लिखेंगे, उसके बाद ये लिखेंगे। आ, आपको यहीं से पढ़ना है इस नियम को। क्या उन्होंने कहा कि अल्पांश पृष्ठ के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उस चालक में प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। ये क्या है, अल्पांश पृष्ठ के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है और ये उस चालक तार में प्रवाहित धारा के धारा है तो इनके समानुपाती होता है। यही उन्होंने पहले बताया। तो पहला नियम को मैं थोड़ा सा लिख भी दे रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आप नहीं लिख पाएंगे तो दिक्कत हो जाएगा। ऐसे लिख सकते हैं कि उत्पन्न, आप लिख लीजिएगा कि अल्पांश लंबाई के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है, उसमें प्रवाहित धारा के क्या होता है भैया, समानुपाती होता है, ठीक है। जितना हो सकता है उतना मैं लिख दे रहा हूं, ठीक है। पूरा लिखेंगे तो भैया बोर्ड ही भर जाएगा, ठीक है, इसलिए मैं पूरा तो नहीं लिख सकता, पर जितना हो सकता है उतना लिख दे रहा हूं। दूसरा इन्होंने क्या बताया, दूसरा इन्होंने बताया कि जो अल्पांश पृष्ठ के कारण, अल्पांश पृष्ठ के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, इसमें क्या होता है, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता इसमें जो क्या है, अल्पांश लंबाई के क्या होता है, समानुपाती होता है, अल्पांश लंबाई के ही समानुपाती होता है, समझिएगा। इसमें यह बताया, ये दूसरा नियम है। दूसरा इन्होंने भी बताया कि अल्पांश पृष्ठ के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अल्पांश लंबाई के ही समानुपाती होता है, समझ रहे हैं ना। इसी पर, इसी अल्पांश पर उत्पन्न जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता होगा वह, मतलब इसके कारण जो अल्पांश पृष्ठ है ना डीएल, तो अल्पांश पृष्ठ के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अल्पांश लंबाई के ही समानुपाती होता है। ये दूसरा नियम बताया गया है कि अल्पांश पृष्ठ के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अल्पांश लंबाई के ही समानुपाती होता है। तो ये दूसरा नियम है। तो आशा करते हैं आप लिख लेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ थोड़ा सा। दूसरा आप क्या बोलेंगे कि अल्पांश, ऐसे लिख सकते हैं, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, क्षेत्र की तीव्रता उसमें तीव्रता अल्पांश लंबाई के क्या होता है, समानुपाती होता है। ठीक है, तो ये हमने दूसरा लिख दिया है। आप क्या लिखेंगे कि अल्पांश लंबाई के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अल्पांश लंबाई के समानुपाती होता है। देखिए इतनी बात तो आपको सभी चारों नियम में लिखना होगा कि अल्पांश लंबाई के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। ठीक है, इतनी बात लिखने के बाद कह सकते हैं कि धारा के समानुपाती होता है, अल्पांश लंबाई के समानुपाती होता है। ठीक है, अब तीसरा चौथा मैं बता दे रहा हूं, तीसरा इन्होंने नियम बताया, ठीक है, कि उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, बिंदु, बिंदु ओ और बिंदु P के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होती है, वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है, ये तीसरा नियम है। तो इसको अभी आप लिख लेंगे कि उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बिंदु ओ तथा P के बीच की दूरी के वर्ग के क्या होता है भैया, व्युत्क्रमानुपाती होता है। ठीक है ना, इतना बात आप लिख लेंगे कि उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता बिंदु P तथा बिंदु O तथा बिंदु P, बिंदु O और P के बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो आशा करते हैं ये भी आपको समझ में आ गया होगा। तीसरा और चौथा इन्होंने रूल दिया, चौथा इन्होंने नियम दिया कि देखिए इसमें चौथा इन्होंने ये बताया कि डी बी इक्वल टू, मतलब चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो होती है वह साइन थीटा के क्या होती है, समानुपाती होती है। मतलब इन्होंने क्या बताया कि अल्पांश लंबाई के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तीव्रता अल्पांश तथा बिंदु P के बीच बने कोण के जया के समानुपाती होता है। साइन को हम जया कहते हैं। तो हमने क्या कहा, अल्पांश तथा बिंदु P के बीच बने कोण की जया के समानुपाती होता है। मतलब उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अल्पांश लंबाई तथा बिंदु P के बीच बने कोण के कोण की जया कोण की जया के समानुपाती होता है, या अनुक्रमानुपाती भी कह सकते हैं, होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने लिख दिया है। इसको आप क्या बोलेंगे चौथे नियम को, कि अल्पांश लंबाई के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता तीव्रता अल्पांश लंबाई तथा बिंदु P के बीच बने कोण की जया के समानुपाती होता है। ठीक है, तो आशा करते हैं भैया ये चारों नियम आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। सबसे पहली बात आपको याद रखना है भैया, अभी तक आप बने हुए हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि अभी तक आपने सब्र रखा हुआ है। मैं विश्वास दिलाता हूँ भैया आपको सब याद होगा, ठीक है ना। आप देखिए सबसे पहले तो इतनी बात लिखेंगे, उसके बाद ये फिगर बनाएंगे और इसको अपने शब्दों में एक्सप्लेन कर देंगे माना की करके। माना ए बी अनंत लंबाई का एक चालक तार है जिसमें आई धारा प्रवाहित किया गया है, प्रवाहित किया गया है तथा इसमें अल्पांश अल्पांश पृष्ठ डी एल लिया गया है तथा इस डी एल से आर दूरी पर एक बिंदु पी, पी है जहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की गणना करनी है। इतनी बात अपने शब्दों में लिख लेंगे, या जितनी आप इस समझ, इससे समझें उतनी बात आप लिखकर फिर से आप लिखेंगे गणना, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ से आपको नियम लिखते समय आपको सबसे पहले इतनी बात याद रखना है कि सभी नियम में ये सभी चीज कॉमन है। क्या कॉमन है? आप ये कहेंगे कि अल्पांश लंबाई के कारण बिंदु P पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती, अल्पांश लंबाई के समानुपाती, उस उनके बीच बने कोण की जया के समानुपाती तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। समझ में आया ना? उतने के बाद सबके अंत अंत वाला बोल देना है, आपका हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए, अगर आप इसको समीकरण फर्स्ट मानते हैं, इसको समीकरण दो देते हैं, समीकरण तीन देते हैं, इसको समीकरण चार देते हैं, तो आप देखिए, आप लिखेंगे यहाँ पे कि समीकरण फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड तथा फोर्थ को आपस में मिलाने पर, ठीक है, क्यों मिलाने हैं? क्योंकि देख रहे हैं सभी का चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता सामान्य है, तो हम एक चुंबकीय क्षेत्र मिला देते हैं तो डी बी समानुपाती हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आई, ये सभी गुणा हो जाएंगे आई, फिर से डी एल, फिर से साइन थीटा, और ये आर स्क्वायर वाला गुणा हो जाएगा तो ये आर स्क्वायर हो जाएंगे, ऐसे हो जाएगा। अब ध्यान दीजिएगा, ये हमें मिला। अब यहाँ पे समानुपाती के चिन्ह को यदि हम हटाते हैं तो यहाँ पे हमें क्या मिलता है, डी we equal to, समानुपाती का चिन्ह हटता है और इक्वल टू चिन्ह आता है, तो यहाँ पे आता है mu naught by four pi, ये एक नियतांक आता है। और उसके बाद इसको हम लिख देते हैं फिर से I D L sine theta by R square. और यही हमें क्या मिलता है, अपना फॉर्मूला हमें मिलता है बायो सेवर्ट के नियम में, ठीक है। और यहाँ पे आपका क्या हो गया भैया, ये नियम प्रूव्ड हो गया, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों ये नियम आपको अच्छे समझ में आया होगा, परंतु न्यूमेरिकल के लिए एक पॉइंट्स याद रखेंगे। यहाँ पे जो mu naught by four pi है ना, mu naught by four pi है, इसका मान होता है ten to the power minus seven, ठीक है। तो इस मान को भी आपको याद रखना है, क्योंकि जो आपके बोर्ड एग्जाम हो गए उसमें न्यूमेरिकल आएगा, तो इसके लिए वैल्यू का मान बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो आशा करते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ गया है, ठीक है। यदि समझ में आया है तो सबसे पहले तो भैया चैनल को आप देख सकते हैं, भैया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि जितने भी ऐसे टॉपिक इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो भी पढ़ाए जाएंगे, ठीक है, बोर्ड एग्जाम नज़दीक आने वाला है, तो जितने भी टॉपिक जो भी अभी जब अभी क्या नवंबर आएगा ना, तो नवंबर से आपके क्या किया जाएगा, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है सबको चैप्टर वाइज पढ़ाया जाएगा, प्लस आपको मॉडल पेपर भी कराया जाएगा, ठीक है, physics और केमिस्ट्री का। तो भैया आप चैनल को सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपको जब भी अपलोड किया जाएगा तो आपके पास लिंक पहुंचेगा सबसे पहले, तो इसलिए आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपके भी फायदा है, हमारा भी फायदा है कि भैया हमारा भी कुछ सपोर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। दूसरी बात, यदि आप class 12th का physics और केमिस्ट्री का अच्छे से पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, ठीक है, और उस पर जाकर आप अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। दूसरा, यदि डिस्क्रिप्शन नहीं पता है तो भैया आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप करके आप वीडियो का लिंक हमें प्राप्त कर सकते हैं। इस नंबर पे आप हमें लिखिएगा, क्लास 9 से लेकर class 12th का पढ़ाई किया जाता है, तो आप लिखेंगे class 12th का चाहिए तो आप लिखिए class 12th physics chemistry all video link, तो आपको इस वीडियो का लिंक दिया जाएगा। ऐसा उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको चैप्टर वाइज सीक्वेंस में एक एक करके वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। और कोई भी टॉपिक समझ में नहीं आता है, कोई भी टॉपिक छोटा हो बड़ा हो, कोई भी टॉपिक हो, किसी का डेफिनेशन समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको केवल उसका नाम लिखना है। जैसे मान लेते हैं कि आपको मान लेते हैं चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ही समझ में नहीं आ रहा है, तो आप यूट्यूब पे लिखिए चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता BROTHER SIR, आपको वीडियो मिल जाएगा, आप वहां से जाकर अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।